ये सरकार जो है ये जनता विरोधी है, इसे सिर्फ और सिर्फ चुनाव से मतलब है और सत्ता से मतलब है। भारतीय जनता पार्टी चुनाव में सिर्फ लालच देती है। पेट्रोल डीजलों के दाम एक सौ सैंतीस दिन इसलिए रोके गए कि किसी तरह से चुनाव जीत लिया जाए। जैसे एक सौ सैंतीस दिन रोके थे, अभी क्यों नहीं रोक रहे हैं?
इस वक्त हम आ चुके हैं कांग्रेस के कार्यालय पे। हमारे साथ मौजूद हैं प्रदेश प्रवक्ता संजय सिंह जी। संजय सिंह जी, ये बताइए कि पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, सिलेंडर के दाम बढ़ चुके हैं, कॉमर्शियल सिलेंडर के, सीएनजी के दाम बढ़ चुके हैं, इस पर क्या कुछ कहना चाहेंगे?
इसमें आ, कहना क्या है, आप देख रहे हैं जब तक चुनाव थे एक सौ सैंतीस दिनों तक पेट्रोल डीजल के दाम नहीं बढ़ाए गए और उससे पहले दुहाई दे रही थी ये सरकार की अब हमारी हमारे हाथ में कीमतें नहीं हैं, ये प्राइवेट कंपनियों के हाथ में। मगर एक सौ सैंतीस दिनों तक जब तक उत्तर प्रदेश के चुनाव और पांच राज्यों के चुनाव थे, पेट्रोल डीजल के दाम नहीं बढ़ाए गए। और ये स्वाभाविक था कि चुनाव के बाद ये सरकार बढ़ाएगी, क्योंकि ये सरकार जो है ये जनता विरोधी है। जनता की समस्याओं से इस सरकार का कोई सरोकार नहीं है। इसे सिर्फ और सिर्फ चुनाव से मतलब है और सत्ता से मतलब है। पेट्रोल डीजल और सीएनजी के बढ़े दाम से आज मध्यम वर्ग और गरीब एकदम पिस रहा है। मध्यम वर्ग पे सबसे ज़्यादा मार पड़ी है, क्योंकि उसको टैक्स भी भरना है, उसको जीएसटी भी भरना है और उसको पेट, महंगा पेट्रोल डीजल और सीएनजी भी खरीदना है। एक तरफ पेट्रोल डीजल की वजह से चलना मुश्किल हो गया है, दूसरी तरफ खाने पीने की हर चीज़ वस्तुओं के दाम बढ़ गए हैं। सीएनजी से स्कूल वैन जो चलती है उसके दाम ड्राइवरों ने बढ़ा दिए हैं। तो कहने का तात्पर्य ये है कि कमाई तो पिछले आठ सालों में मोदी जी ने बढ़ाई नहीं है, मगर महंगाई जो है चार गुना बढ़ा दी है, जिससे मध्यम वर्ग और गरीब का जीना दूभर हो गया है। और ये सरकार उसके बाद भी सरकार में सिर्फ आकर मौज कर रही है, इसे जनता से कोई सरोकार नहीं है।
सर, क्या कहना चाहेंगे कि क्या भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव के पहले जनता को लालच दिया था क्या?
भारतीय जनता पार्टी चुनाव में सिर्फ लालच देती है। चुनाव जीतने के लिए लालच देकर जनता को बरगला कर वोट जब ले लेती है तब उसका असली चेहरा सामने आता है। कल ही कांग्रेस ने देशव्यापी आंदोलन किया आदरणीय राहुल गांधी जी के नेतृत्व में, और कल ही आपने देखा कि सीएनजी के दाम आठ रुपए बढ़ा दिए गए। एक तरफ जनता का आंदोलन, दूसरी तरफ सरकार की प्रताड़ना जनता के लिए। अभी 10 मार्च को नतीजे आए, यहाँ उत्तर प्रदेश में डबल इंजन की सरकार बनी है, अभी जीत की खुमारी भी नहीं उतरी है, लेकिन जनता को दर्द देना शुरू कर दिया, जनता के कटे पे नमक छिड़कना शुरू कर दिया है इस सरकार ने।
सर, वो तो जनता के लिए कई सारे वो तो दावे करती है कि वो जनता के लिए बहुत कुछ कर रही है, लेकिन फिर इसको आप किस नज़रिए से देख रहे हैं?
देखिए, वो उनका कहना है कि जनता के लिए बहुत कुछ कर रही है, लेकिन जब आप माइक्रो लेवल पे इसका निरीक्षण करने जाएंगी एक पत्रकार के रूप में, तो आप देखेंगी लखनऊ में न मेट्रो चली, न गोमती साफ हुई, कोरोना में ऑक्सीजन की कमी से अस्पतालों का हाल खुल गया, और सड़कों का क्या हाल है, इनको अपने मिनिस्टर बदलने पड़े, चेहरे बदल बदल कर, वादे बदल बदल कर इन्होंने चुनाव जीता है। जमीनी हालात कहीं नहीं बदले हैं। उनके उनके कहने से क्या होता है, वास्तविकता जमीन पर कुछ और है, वो आप भी देख रही हैं, हम भी देख रहे हैं। आज जो कानून व्यवस्था का बुरा हाल है, महंगाई चरम पर है, कहीं कुछ नहीं बदला है। बस एक बार इन्होंने महीने डेढ़ महीने में जनता को सब्ज बाग दिखाकर petrol डीजलों के दाम एक सौ सैंतीस दिन इसलिए रोके गए कि किसी तरह से चुनाव जीत लिया जाए। जैसे एक सौ सैंतीस दिन रोके थे, अभी क्यों नहीं रोक रहे हैं? कच्चे तेल के दाम इधर अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सौ डॉलर से नीचे आ गए, जो कि एक सौ बीस डॉलर तक पहुंच गए थे, सौ डॉलर से नीचे आ गए। क्यों तेल के दाम नहीं घटा रहे हैं? क्योंकि जब कच्चे तेल के दाम पैंतीस डॉलर तक पहुंच गए थे, उस समय नौ रुपए जो petrol पे टैक्स लगता था, उसको भारतीय जनता पार्टी और मोदी जी ने तैंतीस रुपए तक पहुंचा दिया। और जब कच्चे तेल के दाम महंगे हुए तो उस टैक्स को इन्होंने घटाया नहीं। आज जो जनता महंगाई झेल रही है बढ़े हुए टैक्स के कारण, ना कि कच्चे तेल के बढ़े हुए दामों के कारण। सरकार के पास कमाई का कोई स्रोत नहीं, सरकार के पास कोई विजन नहीं है, इसलिए जनता पे अधिक से अधिक टैक्स डालकर महंगाई का बोझ जनता पे लाजा, लादा जा रहा है। और समझदार जनता इसको समझ भी रही है और वो आज एक अप्रैल है, ठगी सी महसूस कर रही है।
बहुत शुक्रिया संजय जी, ये हमारे साथ प्रदेश प्रवक्ता मौजूद थे। आपने सुना इन्होंने क्या कुछ कहा। कैमरा पर्सन आशीष के साथ मैं श्रुति शुक्ला, Newstrack लखनऊ।